कि वेलकम देट्टुडेंट तो लास्ट लेक्चर में हम लोग समाई लिए थे कौन क्वेक्स मेर किस तरह का इमेज बनाता है और कौन के मिरा कॉन्वेक्स मेर के 20 का क्या डिफेंस है ठीक है तो आज हम लोग समझेंगे कि वेडियस ऑफ का वेचा फोकल दिंद के 20 का जो विल जबेखते हैं है निसद pues रही है तो पहले हम आपन के मिल्ड़ के केस में डेरिवेशन कर्ता है ठीक है तो क्या हो क्या है वो पूल है ठीक है तो हम focus यहां पहरी लेता है अधिये के मेरा focus करके का आप यह क्या हुआ मेरा focus और जो और वक्म कहा है ये मैं यो जो यह पूल है क्या हैences ऑप स्थियाने च्पत्र और सेंटर को आइच अभी सिर्स होता है जिपना मुअ तरना ही है ओना लेन्द और सेंटर करेंजि게 के बिच का डिश्टन्स होगा मतलब बेडियो कहुई फडेजरों जो होगा वसी धियां मतलब सेंटरों करते है is जतना लेंद यहां ओवसी जज 밖에 ड Classic यहां पर अब हम कुछ लिख लेते हैं जो गिवन है ओ एफ उसको हम मानते हैं वो क्या है मेरा फोकल लेंथ फोकल लेंथ और उसको हम लोग स्मॉल एफ से दिनोट करेंगे एफ ठीक है और ओसी जो है तुम है उसी जो क्या है मेरा वेडियास औफ कर्वेट्र और वेडियस औफ कर्वेचर अंबहाैँ議 क्या तो पालल विम उक्त कीन आया है ठीक है उसका नाम यह एक पारिलल भी माया लाइट का एक लाइट आया जो पिंपर लाइग जिसे क्या था पारिलल था तक्राने के बाद यहां पे नानी कॉन के मेरे के सर्फस से टक्राने के बाद फोकस से पास किया कर भूंठ से पास किया है अब हम लॉफ रिफ्लेक्शन से जानते हैं कि जितनी एंगल पे लाइट आया है उतनी एंगल पर रिफलेक्ट भी करता है ठीक है यह लाइट आया और यह रिफलेक्ट किया फोकस फास प्रेट आए जना वूल में भी समझे है कौन तब भी समझे था नाम देते हैं जो यह था यह पी और क्या था मेरा ठीक है अब जैसे कि जानते हैं क्या होता है एक सर्फेस यह एक लाइट रहाया यह इस पर सर्फेस के ऊपर और क्या हुआ रिफिलेट कर गया वापस तो यहां पर यह चो एक पर्पिंडिकुलर करते हैं उसका हम लों क्या बोलता है नॉर्मल बोलते हैं अलब जितने एंगल पर लाइट इंसिडेंट किया है उतने एंगल पर लाइट रिफलेक्ट भी करता है मतलब आई इस इक्वल टू आर तो वही कानी यहां पर भी हो ला देखिए यह चोटा सर्फ हम पर नॉर्मल मतलब लाइट जितने एंगल पर लायट आ रहा होगा मतलब नॉर्मल से एंगल पर लाइट इंसिडेंट किया है अतना यह एंगल पर एफ्लेक्ट भी करेगा अना मतलब कि जतना है उतना ही आल होगा ठीक है जैसे could only?". यतना ही एंगल आफ si लेक्षन तो क्या हम लिख सकते है दोनों को यह मान लेते हैं जतना पर आया है उतना ही distress किया तो पम एक बाद यहां पर उपिंट रिंग देता है से ठीक है आगे हम नोग लिखेंगे क्या यहां पर अ था देखें एंगल पी qc यह वाला अगल या करसर देखेगा सभी से पी क्यू और सी यानि यह वाला थिन का एंगल यािव किसके बराबर है एफ एफ क्यू सी यानि एगल को बीच में रखते है ना कि इसके ब्राबर है मतलम यहां पर लिख सकते हैं एंगल पी क्यूक सी इसकोल टू एंगल कि एक क्यू क्योज सी अ मतलब किसके वाई लॉफ एकसे यहां पर लिखना है तो लिख दिया लाओ और रिफिलेक्शन के वाएसे यह हम दिखें हैं तो इस्तर से डेरिवेसिन करना कई फॉलोग करना अंगल पी कीउसी इजी कवल तू fq सकति क्योंकि दोनों का उन्गल से मुझे यह वाला भी आई है तो यह वाला भी आई है वह आ लुट उच्छा है इन दोनों लाईन को दढ़े हैं तो यह दोनों क्या एक दूसरे से पालल लाइन यह वाला क्वीक्यू क्यों की नोशी एक दूसरे सी क्या है तो यहां रहा कि वह सब्सक्राइब ऑख स्काफीर यहां इनंग नेb bosa घ्रलर राइन already और हमारे धो कॉझक कि पहले लाइन एम यह दोड़ सब्सक्राइब बैसे सब्सक्राइब बाइउन कट करें जब को तरफ इसको कट करता है है तो यह वाला एंगल जो हता है यह वाला एंगल यहाँ पर जो एंगल वणाивать खुंद वजो नवल यहार इंगल इसको हम लोग कैसा एंगल बोलते हैं सब मेरा क्या क्या है कोस्पांडिगें सबस्के matter नाम देते हैं वर्ण ऺट्सका नाम देदिए थरी और यह हो गया फोर मैं यहां पर लिख देता हैं वन gaming एंगल one जो है इंगल वन उकुवल टूसrien मतलब यह ऑङ गम एनगी एकुवल है अंगल two एंगी फोर ना इकुवल है ठीक है तो यह यह दुनों आपने इसको क्या पर लेंगा ले देखें यह अंगल टू और एंगल थी यह एंगल टू है यह एंगल थी के एकवल होगा जिसको हम लों क्या बोलते हैं ऑल्टरेनेट एंगल और एक बात है कर आशच्य से दिखा लेते हैं तर देखे यह एक लाइण ठीक है और यह ईसको cut की है एक li crimes को cut की है ठीक है तो यह वालना जो एंगल है यह इस एंगल के बराबर होगा मतलब इसको हम लों क्या बोलता है सपोस्किश की यह यह वन है और यहां पर नाम दिेए इसका एंगल 3 के ब्रावर सब्सक्राइब ये आंगल सब्सक्राइब ये वह तुछ होगा फूर्ड ये ये हो गया फूर ये प्रीप wise कि अगल गुल्षोर ने निअ निजसक्जा न ने रीटिकली हो बुलते हैं ओ सब्सक्राइब ऑसे कर संद्सक्राइब वर्टिकल यह उपोजिट आंगल इसको बोलते हैं है ना वन जो एंगल यह वाला होगा वही यह वाला भी होगा वन और ती तोने एकवल टूब ओफोर तोने इकवल ठीक अच्छा और अच्छा और यहां समझ में आगए यह से कि यह वाला जो एंगल वन है वह वह फोर के ब् ठेक है ना अब हम लोग समझते हैं यह बार अगर समझ में आगे आपको लाचे परढ़ें तो आच्छे समझ में आगे होगा नहीं समझे तो अभी भी किल्ब गश्माज में आगे होगा लिया पुसिट करते हैं अना पी क्योसी यहांड यह स्वाइन ये थह अच्छे से लाइन यह बाला देखेगा यह बाला यह लाइन इसको लाइन टो पर लाइन पर रहो यहीं है तो यह तू विय और यह और यह और यह लिख सकते हैं अंगल पी क्यूव सी इस इकवर टू एंगल पी क्यूव सी इस इकवर टू वाला एंगल ठीक है और हम यहाँ पर और लाइन लिख देंगा अच्छे से अब यह वाला भी आई और यह वाला एंगल भी क्या है आई गें थूपिक हैं फिर्से यहां पर एक लाइन हम अच्छे से लिख देते हैं फिर से यह वाला भी अंगल आई है यह वाला भी अंगल आई है तो हम यहां पर क्या लिखेंगे एफ कि क्यूँ इस एक्वल टू एंगल एफ क्यू सी एफ क्यू सी अना यह दोनों अंगल ब्राबर एक दूसरे के अच्छा तो यहां पर दो आंगल एक दूसरे के ब्राबर हो रहा है देखें यह वाला भी अंगल ब्राबर हो रहा है यह वाला अंगल भी ब्राबर है तो इस आज ट्रा आंगल को देखए घू यहाँ वाला फिए सब्सक्रांगानि यह वाले से क्यूं निचैनल कि की सब्सक्राइब आप जानते हों कि आप चरी सी चलॉर सब्सक्राइब जिसका बोजब दो और जäreसी यह को उता दो वह एक वह तो है सब्सक्राइब वाला आंगल अगा अगर 65 दिए तो यह आंगल भी 65 दिए होगा आचा यह गाइंगल टिंगे डिए समय यह 65 है और इसके सामने और 65 को नहीं युझेड वाला इश्टी फाइंड को नहीं यह वाला तो यह दुन रिंद भी क्या होगा इकवल हो तो हम यहां पर क्या लिखेंग और यहां पर क्या होगा एफ सी क्यू और एक दूसरे के तो यहां यह भी क्या यह भी आइसका मतलब स्वायर एक आंगल के सामने यह यह नक्तिया और यह थिए यहां देखे यह यहें से यह आई के सामने वाला लेंगल यह यानि एफ्क्यू वाला लेंगर ये आई के सामने वाला जो लेंगा ये वाला है अ चीवी ये दोने क्या होगा इकUh आ ये इस इकया ये तरी दोनों क्या इक्वाल है तो यहाँ पर jya कुछ बात लिखेंगे क्या लिखोएंगे चिक में पर So, triangle है, triangle QCF is a isosalius triangle, isosalius, isosalius, isosalius triangle. triangle QCF क्या हो गया, isosalius triangle है, अब इस աेंघ में क्या है, दो लेंथ equal हो जागा है, मतलब क्या, CF and fq दोनों क्या होगा,feito हो गया, तो हम लिक देते है, cf लेंथ जो है, वो cf लेंथ ये वाला लेनथ ये वाला लेंथ ये वालेंथ होगा, equal हो गया,iene सब्सक्राइब अब आगे देखें अब यहां पर हम सपोस्स करें यह जो अपरिचर है ठीक है अपरिचर बहुत इस मॉल हुआ इस पहर इस पहर हो बहुत जो हुआ तो यहां पर क्या बोलेंगे एफ क्यू जो होगा वह एफ के बराबर हो जाएगा इस किसमें तो यहां पर कुछ हम दिख देते हैं एक लाइन सिन्स अपरेचर जो होगा है बहुत स्मॉल है सिन्स दी अपरेचर इस सिन्स दी अपरेचर आफ दी मीडर इस वेरी स्मॉल अपरेचर जो है मेरा का होके है बहुत स्मॉल है तो क्यू जो होगा क्यू जो होगा और ओ जो होगा वो क्या होगा बहुत क्लोस हो एक दूसे के अना यहां पर क्या लिखेंगे हम लों क्यू आणड ओब आर व भैरी क्लोश त्व इचएदर एक दूसरे से क्या होगा बहुत करीब होगा वो दोनों तो इस केस में क्या हो जाएगा जो इस केस में हो जाएगा कि एफ ओ जो है वो एफ क्यू के बराबर हो जाएगा मतलब एफ ओ जो है वो एफ क्यू के बराबर हो जाएगा तो यहां पर हम दिख देते हैं complete अब क्या यह जो मेरा सी ओ जो है सी ओ लेंथ जो है कि हम इसको लिख सकते हैं सी एफ प्लस फो अखना सी एफ लिंथ जो है सी एफ लें तर्छ यह प्ञत है यह वह एफ लसकते हैं यह वाला तो यहां पर देखे का कुछ वाहन तिस टर्स से लेत है यह वाला यह वाला मैना क्या है सी है यहां अब ने पर लिख सकते हैं 2000 सी जो है मेरा ओस एफ से नहों धुश्य चालने बराबर है अब देखिए क्या होता है वीडियोस सव्कूरिछक्ण प्रमायर्ट होता है तो यहां पर हम क्या लिखेंगे याई पर लिख दिए और फ क्या है उर फब्र्सक्वाइब यहां यह फोर क्यों आठो यहां यहां-फ के जगह पर फ क skinny ट्रीक है ओ फिर्फ के जगह पर क्या करेंगे तो यहां देखिए यहां जो तो यहां पर हम क्या लिख सकते हैं यहां से यहां पर कुछ भी अगर बोलें मीटर में तो नहीं सेंटीमिटर बोलेंगे तो दोनों इक्वाली होगा तो क्या हम लिख सकते हैं है सीएफ के जगा पर यहां पर लिख सकते हैं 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 यहां फ्क्यू किसके बराबर है तो एफ क्यों जो है वो एफो के ब्राबर एफ़ यहां पर लिख देए ऐस एसको चेंज करेंगा दोनों का लेंटो से दोनों का लेन तो सेम योग हो था इस तरह से लिख देते हैं ओ एफ के बराबर है ठीक तो आर इस इक्वल टू एफ प्लस ओ एफ टिक इतना कहिने का ज़रुवत नहीं आप डायक भी लिख सकते हैं हम तो तो के अच्छे समझादे रहें अच्छे से आरे आर इस इक्वल टू तो एफ और ऑओ इस के बराबर था अब लोग देंकि हैं ओ एफ किसके बराबर आए तेंस निए फ के बराबर है यह तो गया यहां तो यह देखिए मेरा डेरिविशन क्या हुआ आगे वेडियर सब्सक्राइब तो इसको अच्छे से नोट कर दीज़ेगा यह आता है एक्जाम में क्लियर तो इस्ता से यहां पर मेंशन कर देना पीकु जो है वह सीयों के पाहले ले इस्ता से डराइव डराइव करना है कि आयोपा को क्लियर सब्सक्राइब में आगया होगा चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं है इसमसे वो क्या है मेरा वो जो है मेरा वो क्या है पोल मेरे क्या हो पोल और में प compartir और अंदर की तरफ हो यहाँ पर फोक्स है पोल और फोक्स के बीच्ट डिर्चिंस हो और वही फोकस और सेंे сторон कर बीच डिश्टर्टिंस होगा तो यहँए हम और जितना पोला कोस के बीच क्या डिस्टंट से वही फोकस और सेंटरव कशमेर के बीच के बीच डिस्टंट होगो यहां पर मानने थें क्या है सेंटर वन क्या है मेरा of मैं करसर देखे oaf क्या है हम माला लेते हैं ओफ जो है वह है focal length focal length और इसको हमनों denote करेंगे small f से ठीक और oc क्या है o c ये total क्या है ये radius of curvature है oc क्या है radius of curvature radius of curvature जिसको small r से denote करेंगे radius of curvature small r ठीक है अब जानते हैं हम लोग convex मेरे कैसा मिला होता है वो diverging मिला होता है ठीक है तो सब्सक्राइल यह यह करे किया हुआ अब परलेल वे आया पिंस पर लाग इस से स्ट्राइक क्या कॉन्वेक्स मिले के सर्फिस से और क्या करेगा वो diverge कर जाएगा डाइवर्ज जैसा करेगा कि लगएगा वो पीछे से कहां से पास कर वा है फोकस से पास कर वा है यह कुछ इस तरह से डाइवर्ज हो गया अब यहां पर अच्छे से देखना है यहां पर आया इंसिडेंट क्या दे और यह रिफ्लिप कर गया मतलब अंगल अफ इंसिदेंस अंगल एक्लेक्शन इक्वल होगा अच्छा तो नॉर्मल कहां से पास करेगा यह एकदम सिंटर्स इसके पर्पेंडिकुलर नॉर्मल पा यह कुछ नॉर्मल इस तरह से पास करेगा कि कट करता हुआ इसको अधिये सेंटर ऑफ करेगा ठीकर यह नॉर्मल डो की तो यहां पर हम नाम देते हैं इसका सब्सक्राइब करें यहां पर कर जानते हैं नॉर्मल इसको तुम्हां देते हैं इसका नाम हो गया एंट अधिक आई नॉम्म कि थे किया है सेंटर करें चागे था अधिक अब जानते हैं हम लोग कि एंगल ओफ इंसिडेंट जो होता है वह अंगल अफ इंपलेक्शन के ब्राबर होता है तो यहां पर लिग रहते हैं आई आई इस एकुल टू किसके ब्राबर होगा यह आधना जैसे अम लोग जानते हैं लोग जानते हैं अब यह नोग देखें लॉफ इंसिडेंट करता है तो दुट इस जीघर करेगा ठीकर तो यह वाला आई है तो यह वाला भी नहीं क्या होगे आई माल लेते हैं अच्छा जाम लिखते हैं क्या कि एंगल पी बगशाई देखें पी क्यू इन यह वाला जो अंगल है यह वाला यह वाल जो एंगल है पी क्यू एन वो RQN के equal है PQN यह वाला जो angle है वो RQN यह वाला angle है क्या equal है ठीक है तो यहाँ पर हम पहले लिख देते है angle angle यह angle का sign है angle PQN is equal to angle RQN कैसे हुआ तो by law of reflection by law of reflection यह एक्जाम में पूर्फ कहने देता है ठीक है यह वाला एक्जाम में नजर आता है जेनरी कौन के mirror के लिए पुछता है convex mirror के लिए बहुत कम पुछता है reflection law of reflection यह लिख लिख लिए PQN IQN के equal है अच्छा अब तोगा अच्छे से देखना है यह वाला लाइन देखेगा यह वाला यह वाला जो है मतलब N C यह वाला लाइन और P और F यह वाला लाइन ठीक है यह यह वाला जो यह वाला यह वाला यह वाला यह वाल यह वाला यह वाला यह यह वाला यह क्यूंड जै David can just you one two three Kore Fun Naam दे देते हैं तो one अचिरीक और टू और फोर अंगल वन equal to angle 3 angle 2 is equal to angle 4 यह सब angle कैसा हो गया तो यह सब क्या हो गया vertically opposite angle है क्यासा angle है vertically opposite angle होता है vertically opposite angle वही से अगर आप इसको याद है तो आप यहाँ पर देखिए R, Q, N यह वाला angle जो है C, Q, F के बराबर होगा यह कुछ इस तरह सबोज कि अगर यहां सब यह एक line ऐसे cut किया suppose कि यह वाला जो angle होगा वो यह वाला भी सेम angle होगा कुछ इस तरह से है यहाँ पर यह वाला देखिएगा R, N, C और R, F जो angle यहाँ बना है वह angle यहाँ भी बनेगा इस तरह सब आप सोच सकते हैं तो angle यहाँ पर जो आई है वही angle क्या होगा यहाँ पर यह वही angle होगा ठीक है तो हम लिखते हैं आगे क्या लिखेंगे अब यहाँ पर क्या compare कर सकते हैं यहाँ पर यहाँ पर जो आई होगा यह वाला R, Q, N वो C, Q, F के बराबर होगा और R, Q, N यह वाला angle जो आई है वही C, Q यहला point Q है और F इसके बराबर होगा Q, F इसके बराबर होगा ठीक तो यहाँ पर हम लिखते हैं क्यासा angle है यह दूनों एक दूसरे से तो vertically opposite angle है यह दूसरे से ठीक है तो लिख सकते हैं angle R, Q, N is equal to angle C, Q, F R, Q, N यह दूसरे से क्या है vertically opposite angle यहाँ पर लिख देना है क्या है एक दूसरे से vertically opposite है एक दूसरे से vertically opposite ठीक अब जैसे कि क्या पता चल गया है यहाँ से इसको देखके मतलब P, Q, N P, Q, N R, Q, N के equal है ठीक है R, Q, N वह C, Q, F के equal है तो यहाँ से क्या हम बोल सकते है P, Q, N P, Q, N वह वह किसके equal है वह मेरा C, Q, F के बारब होगा मतलब यह वाला angle P, Q, N यह वाला angle और C, Q, F यह दोनों भी तो equal हो गया क्योंकि सब angle तो आई है तो यह दोनों भी आई हो गया यहाँ पर हम अंगला line लिखेंगे therefore angle P, Q, N is equal to angle C, Q, F करसर देखे सही से P, Q, N यह वाला angle वह C, Q, F इस angle के equal है तो यहाँ से हम यह बात भी लिख सकते हैं अब हमको क्या पता है यह वाला जो P, Q है P, Q यह वाला दे यह वाला line और O, C यह वाला line यह दूँशर से कही है यह दोनों lin एक दूशर से parallel है यहाँ पर हम दीखेंगे since Since P, Q and OC यह दूआ कि आर ठेक यह यहाँ से हमको और एक बात पता चल झाल गया कि जब दो line के यह एह दूशर से ogóle यहाँ और एक बार परहाँ कि एगांगल PQN यह वाल जो एंगल एंगल PQN और F CQ यह वाल एंगल यह वाल भी क्ली वह एक दुसरी से एकवल हो भी e q n f c q f c q यानि यह वाल आंगल यह भी क्या होगा आई ही होगा ठीक है यह दूनों भी एक दूसे से एक्वल होगा ठीक है कैसे आप यहां पर देखाते हैं हम सब्सक्राइब यह एक लाइन है यह इस्ता से यह लाइन एक कट किया इसको अब यहां पर यहां यहां पर यहां पर यहां पर भी बने घुल हला करशा है तो यहां पर भी यह भी इदमें वॉह है वह आंगल को सुवति हैं आझाल आप्र है तो यहां पर निकशले हम लिखे हम चीन के लिखेंगे दिरह कि अइजा अचाहिअ ग में इसके और अछिंद Natal non- ऑद फिक्यू और निवान जो एंगल आई-सक अप्षब अजा नहीं से क्या है यहां पर से स्कूbushy स्थी को यहां पर फ्रीšत ने तो यहां पर क्य सके कौन के मिला में भी देखें यह पर एंगल है जшая इसका यह वाला लेंथ क्या एक्वल है सब्कोर्ज़ यह दो मीटर है तो यह भी दो मीटर तो इसके अधा यह वाला और लोगा वाला यह आंगल क्या होगा च्एक तुंकार मुइंक पता CQ is equal to angle CQF दो angle equal हो गया F CQ CQF यह दोनों क्या हो गया equal हो गया एक दुसरे से that is इसका मतलब क्या है that is लिख सकते हैं triangle CQF कुछ भी triangle यह जो triangle है मेरा CQF triangle वो क्या है isosalus triangle है is an isosalus triangle isosalus triangle इसका दो angle equal है तो क्या होगा दो side भी equal होगा मतलब कौन कोन सा side तो इसके सामने वाला side मतलब यह वाला इस angle के side वाला इस angle के सामने वाला side कोन है QF है इस angle के सामने वाला side कोन है F C है तो QF और F C यह दुनों क्या होगा इक्वल हो जाएगा तो यहाँ पर लिख सकते हैं अग्रा लाइन हैंस इसका दो आंगलmand कर दो आंगल इक्वल है इसके वैसे इसका दो सामने वाला श्राइट भी क्यों नोगा इक्वाण ओसकन 사 tinc कुन कुण सा साइड इस angle के सामने वाला side QF और इस angle के सामने वाला side FC ये दूने equal होगा तो QF is equal to FC तो ये हम यहां से लिख लिए हैं अब अगला बात अगर मेरा aperture बहुत छोटा हुआ सपोज कि ये जो aperture है मेरा का जो aperture है ये बहुत छोटा हुआ तो ऐसा होगा कि O और Q प्वाइंट ओ यानि ओर क्या होगा एक दूसरे से बहुत करीब होगा जैसे अभी हमनों कौन के मिला में देखे था क्यू आ रोबहुत करीब हो कि पता है ने चला है कौन कहां पर है ठीक है तो सब्सक्राइब करते हैं अगर है परेचा है बहुत छोटा हुआ तो क्यू जो है हो जो है क्यों जो है वो जस्ट नेक्स पाइंट होगा होगा और जो होगा जस्ट नेक्स पाइंट होगा क्यू का दोनों एक दूसरे करीब होगा तो इस केस में क्या होगा क्यू एफ लेंध जो होगा क्यू एफ यह वाला लेंध और ओफ लेंध यह दोनों एक्वल हो ती मिडर कि इसे स्मॉल मेर का जो अपरिचर है वह क्या है तो क्यू और ओ वह बहुत करीब हो एक दूसरे से क्यू एंड ओ और और वैरी क्लोस टू इच अधर मतलब जस्ट नेक्स पॉइंट होगा वैरी क्लोस टू इच अधर ईच अधर बहुत करीब होगा कि दूसरे से इस केस में क्या होगा तो यहां से लिख सकते हैं कि QF Relant के equals होगा मतलब QF इस इंग्वल टू QF is equal to OOF हो गया ठीक है तो यह बात भी पता चलगा हम को अब तो आगे क्या कहना है आगे देखे क्या हम यहां से लिख सकते हैं ओसी ओसी लेंध को क्या हम लिख सकते हैं ओसी लेंध को ओसी लेंध को क्या हम लिख सकते हैं ओस प्लस एफ सी ओफ प्लस एफ सी ओ ओ एफ प्लस एफ से हम लिख सकते हैं ऊसी लेंद को तो यहां पर हम लिखते हैं कि ओ सी इज इक्वल टू ओ ओ एफ प्लस एफ सी ठीक तब इस एक्वेशन को देखेगा यहां से यह वाला लाइन इंपोर्टेंट है और यह वाला लाइन कि हम लोग मान चुके हैं as given क्या दिया हुआ है ओ एफ जो है मेरा ओ फो क्या है फोकल लेंद जिसको से is the nue мог करते है और जिए वह सी जो है वह से करेब तो यहां पर यहां कोषी करेब क्या लिए और व्रत-ते f c किस के ब्राबर है इसको हो सप चब्कि genetically माल मुद्अ लएते हैं f c किस ब्राबर है् इसकी ब्लायबर है किसके एक्वेशन कोईकि एक्वेशन jx वं उने לי कोणि SIM के एकॉडिंः ये हम डेख सकते हैं अच्छा अब क्यू एक ब्राबर organizingोल टू माल लिचे यहां पर हम लिखे देंगे r is equal to f plus qf के जगाँ पर of लिखे देंगे फिर से according to equation 2 equation 2 के according यह लिखा हुआ है और of किसके ब्राबर होता है f के ब्राबर होता है तो यहां पर आ गया है r is equal to f plus f मतलब वेडिस का वेचा क्या आ गया r is equal to 2f तो वेडिस का वेचा जो होता है वो two times होता है focal length का यह हो गया मेरा approved और focal length जो होगा वो radius of का वेचा का आधा होगा r by 2 ठीक तो एक्जाम में कभी कभी short question पूछ देगा if the radius of का वेचा है of concave mirror is 4 cm then what is the focal length of the concave mirror से डिवाइड करेंगा two to the four मतलब two cm focal length तो आधा हो जागा radius तो का वेचा का वेचा का सिंपल focal length के लिए रबात तो कौन के मिरा convex mirror का प्रूफ आता है ज्यारा था कौन के मिरा का आता है तो इस तरह से हम लोग प्रूफ करेंगे अब अब अपनों सहने घ़टा कौन के मेर रोता है क्या करेता है कि वह क्या करेता है मैंगनीफाईडि मेज को बढ़ा करके देखाता our yeah कॉंवेक्स मेरे का वियू मेरे में यूज करता है कहां जब हम लोग कार में बैठते हैं तो सामने मेरे लगा रहाता है सामने वाला यह वाला जो मेरे इस मिज़े कौन सा मिरे बता है कॉंवेक्स मेरे को हम लोग सामने वाले कार के सामने में यूज करते हैं क्योंकि बैक तो यह प्रिफ्लेक्टर के तरह पर यह काम करता है ठीक है आपको इस लेक्टर अच्छे समझ में आ गया होगा आ रहा है तो दोस्तों के साथ शेर कीजिए और अच्छे सप्राइब करते रहें कि मिलते हैं नेक्स लेक्टर में तब तक के लिए गुडबाई